Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 3rd of April 2022. तो गाइस आज है तारीख तीन अप्रैल 2022 और है संडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट उससे पहले मैं आप लोग को बता दूं, जैसा कि आज संडे है, संडे में हम लोग कोई भी नया करंट अफेयर का डिस्कशन नहीं करते हैं। तो क्या करते हैं, संडे में हम लोग वीकली कंपाइलेशन को कवर करते हैं। आपके लिए ये वीडियो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। मतलब मंडे से लेकर सैटरडे तक आपने जितने भी आर्टिकल्स पढ़े हैं, अगर नहीं भी पढ़े हैं तो मंडे से लेकर सैटरडे तक जितने भी करंट अफेयर चर्चा में हैं उन सब का कंपाइलेशन हम लोग यहाँ पर कवर करेंगे। एक ओवरव्यू यहाँ पर बेसिकली हम लोग लेने वाले हैं और आपको मैं अच्छे से बता दूंगा क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर चर्चा में थी। तो ये रिवीजन के पर्सपेक्टिव से वीडियो होता है जो कि हर संडे आता है। तो हम लोग इस चैनल पर वीकली कंपाइलेशन को कवर करते हैं, वीकली के साथ साथ Monthly Compilation को भी यहाँ पर कवर किया जा रहा है रेगुलरली। उसके बाद एक और छोटी सी इन्फॉर्मेशन वो ये है, मार्च 2022 का Monthly Compilation मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, परसों जाकर आप लोग देख सकते हो। और उस वीडियो को आप लोग अपने आराम से देखो क्योंकि लंबा वीडियो है, चार घंटे का है, थोड़ा थोड़ा करके देखो। और मार्च के महीने के जितने भी करंट अफेयर हैं वो सब आपके यहाँ पर कवर हो जाएंगे। होता क्या है, हम लोग चीज़ें पढ़ तो लेते हैं, रिवाइज करना भूल जाते हैं, रिवाइज नहीं कर पाते हैं। तो रिविजन के पर्सपेक्टिव से ये दो वीडियोस काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए रहती हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। बट अभी आज इस पीडीएफ को खोजने की कोशिश मत करना क्योंकि ये पीडीएफ नहीं मिल पाएगा, क्योंकि आपको पता होगा हम लोग यहाँ पर Monthly Compilation को तैयार करते हैं। तो अभी यहाँ पर जो अप्रैल के महीने का कंपाइलेशन बनेगा उसी के अंदर मैंने ये सारी पीडीएफ्स को मर्ज किया हुआ है। तो बेसिकली क्या होगा, ये कंपाइलेशन वाला पीडीएफ आपको मिलेगा तो, लेकिन अभी जब ये मंथ खत्म होगा, ठीक है, जो अप्रैल का मंथ खत्म होगा एंड में बिल्कुल लास्ट डे पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा। ओके, बाकी आप लोग मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो, कोई क्वेरीज है आपकी तो इंस्टाग्राम पर आप लोग कनेक्ट होकर अपनी क्वेरीज पूछ सकते हो। और आपको पता ही है वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहता है। साथ ही साथ एक और छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को सपोर्ट कर सकते हो वीडियो को लाइक करके। हमने हमेशा की तरह आज भी टारगेट रखा है अपना टू के प्लस लाइक्स का। आते हैं पहले आर्टिकल की तरफ। यह है आज का सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल। यह आर्टिकल काफ़ी चर्चा में था, ठीक है, इमरजेंसी प्रोविजंस बहुत ज़्यादा चर्चा में थे, तो इसी चक्कर में यहाँ पर हम लोग अभी इस कंपाइलेशन के अंदर इसको डिटेल से कवर करेंगे। तो हुआ क्या था, आप देख पाओगे Indian Express का आर्टिकल है, सभी news के साथ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि कौन-कौन सी जगह से लिया गया है, वो सारे सोर्सेस आप लोग को यहाँ पर मिलते रहेंगे। तो हुआ क्या था, वेस्ट बंगाल के अंदर जो बीरभूम डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर एक हिंसा होती है और उस हिंसा के बाद जो बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं वो यहाँ पर जोर ये डालते हैं कि वेस्ट बंगाल के अंदर आर्टिकल 355 को लागू कर देना चाहिए, यानी प्रेसिडेंट का रूल लगा देना चाहिए।
तो प्रेसिडेंट का रूल यानी कि यहाँ पर अब बात करी जा रही है इमरजेंसी की, तो इसी को लेकर काफ़ी चर्चा हुई कि भाई यहाँ पर इमरजेंसी इमरजेंसी के बारे में लगातार पब्लिश हो रहे थे आर्टिकल्स, तो इसी वजह से हम लोग डिस्कशन करेंगे आखिरकार ये इमरजेंसी के प्रोविजंस हैं क्या, प्रेसिडेंट रूल क्या होता है, प्लस इमरजेंसी किस प्रकार की होती हैं, बिल्कुल बेसिक से हम लोग कवर करने वाले हैं। अब बेसिक से कवर करने के लिए पहले तो हमें समझना यह होगा आखिरकार इमरजेंसीज होती क्या हैं। तो देखो इमरजेंसी यानी कोई आपातकालीन वाली सिचुएशन हो गई, ठीक है, यहाँ पे कोई ऐसा मतलब सिचुएशन क्रिएट हो गई जहाँ पर आपको तुरंत एक्शन लेना है, कहीं पर आग लग गई है, ठीक है, तो तुरंत वहाँ से भागना पड़ेगा, तो वो एक इमरजेंसी की कंडीशन आ चुकी है। तो इमरजेंसी समझ गए क्या होती है। अब बात करते हैं इमरजेंसी को टैकल करने के लिए कुछ प्रोविजंस हमारे संविधान के अंदर। तो अगर हम लोग बात करें तो आप लोग ये देख पाओगे जो इमरजेंसी के प्रोविजंस हैं इसके अंदर मान लो कहीं पर भी इमरजेंसी जब लगाते हैं तो जो पावर्स है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में यहाँ पर आ जाती है, ताकि वो क्या कर सके, जहाँ पर भी सिचुएशन खराब हुई है उस सिचुएशन को सुधार सके। और जितने भी इमरजेंसी के प्रोविजंस हैं ये आपको इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर देखने को मिलेंगे, लेकिन हमने लिए कहाँ से हैं इसको, इसको हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया है। इस एक्ट से हमने काफ़ी सारी चीज़ें भी ले रखी हैं। प्लस यहाँ पर आपको यह भी ध्यान रखना है इमरजेंसी प्रोविजन के दौरान यहाँ पर कुछ कुछ फंडामेंटल राइट्स यहाँ पर सस्पेंड होते हैं, ठीक है। कौन कौन से फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड होते हैं, कौन से नहीं होते हैं, वो आगे मैं आप लोगों को बताऊंगा। बट यहाँ पे जो फंडामेंटल राइट्स को सस्पेंड करने का कॉन्सेप्ट है ये हमने कहाँ से उठा रखा है, ये हमने जर्मन कॉन्स्टिट्यूशन से उठा रखा है। क्लियर हुआ। और एक लॉजिक यहाँ पर जो इमरजेंसी लगाने का है वो यह है कि हम अपने कंट्री की सॉवरेनिटी, यूनिटी, इंटीग्रिटी, सिक्योरिटी इसको हम लोग बचा सकें। तो अपने कंट्री की प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर ये सारे आपको सेफगार्ड्स देखने को मिल जाते हैं, जिसको हम लोग इमरजेंसी प्रोविजंस बोलते हैं। अब इमरजेंसी भी तीन प्रकार की होती हैं, वो तीन प्रकार कौन कौन से हैं? आर्टिकल 352 के अंदर आती है नेशनल इमरजेंसी, आर्टिकल 356 के अंदर आती है स्टेट इमरजेंसी और आर्टिकल 360 के अंदर आती है फाइनेंशियल इमरजेंसी। तो तीन प्रकार की इमरजेंसी है, नेशनल इमरजेंसी, ठीक है, जो हमारे पूरे कंट्री के लेवल पर होगी, स्टेट इमरजेंसी जो राज्यों के अंदर देखने को मिलेगी, फाइनेंशियल इमरजेंसी जो हमला हमारे फाइनेंशियल से यानी कि पैसे से संबंधित यहाँ पर इमरजेंसी देखने को मिलेगी। आगे मैं डिटेल से बताऊंगा, अभी बस हम लोग एक ओवरव्यू ले रहे हैं, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है इमरजेंसी के जितने भी प्रोविजन है वो हमारे संविधान में पार्ट 18 के अंदर आर्टिकल 352 से लेकर 360 तक सारे के सारे इमरजेंसी प्रोविजंस हैं। अब 352 से लेकर 360 के बीच में स्पेसिफिकली 352 के अंदर नेशनल इमरजेंसी है, 356 के अंदर आपको स्टेट इमरजेंसी देखने को मिलेगी और 360 में फाइनेंशियल इमरजेंसी देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे हमने आर्टिकल में पढ़ा कि वेस्ट बंगाल के अंदर आर्टिकल 355 लगाने के बारे में चर्चा की जा रही है, तो आखिरकार क्या है ये, इसको हमें समझना थोड़ा जरूरी बन जाता है। आर्टिकल 355 की जब हम लोग बात करते हैं तो ये ये बात करता है कि देखो एक ऐसी कंडीशन जहां पर जो स्टेट्स हैं, जो यानी कि राज्य सरकार है, वो संविधान को फॉलो नहीं कर रही है, तो क्या होगा उस कंडीशन में यहाँ पर ये आर्टिकल 355 को लगाया जा सकता है। आर्टिकल 355 हमारा एक इमरजेंसी का ही पार्ट है, आप लोगों को पता होना चाहिए इसके बारे में। तो आर्टिकल 355 के अंदर बताया गया कि जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है, हमारी केंद्र सरकार है, हमारी केंद्र सरकार के पास यहाँ पर तीन ड्यूटीज़ हैं। वो तीन ड्यूटीज़ क्या क्या हैं कि उसको राज्य को बचाना है, स्टेट को बचाना है, और उस स्टेट को तीन चीज़ों से बचाना है। और वो तीन चीज़ें कौन कौन सी हैं? पहली चीज़ तो है इंटरनल डिस्टर्बेंस। मान लो यहाँ पर कोई कंट्री के अंदर, सॉरी स्टेट के अंदर इंटरनल डिस्टर्बेंस क्रिएट हो चुका है, तो उससे बचाने का काम करेगा सेंटर। दूसरा, यहाँ पर कोई एक्सटर्नल अग्रेशन हो रहा है बाहर से, ठीक है, तो उसको भी देखते हुए यहाँ पर सेंटर को बचाने का काम है कि हाँ सेंटर स्टेट्स को बचाएगा। तो ये दो हो गए। तीसरा यहाँ पर स्टेप होता है जब राज्य सरकार सही से संविधान को फॉलो नहीं कर रही है, अपने हिसाब से सारा काम कर रही है, तो उस बेसिस पर भी यहाँ पर केंद्र सरकार का काम है कि भाई इस स्टेट को संभाले। तो ये तीन कंडीशन है। यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल 355 को लगाने के लिए तीन कंडीशन होती हैं। वो कौन कौन सी हैं? जब स्टेट के अंदर एक्सटर्नल अग्रेशन हो, या फिर इंटरनल डिस्टर्बेंस हो, या फिर जो स्टेट है वो यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस को फॉलो ना कर रहा हो, तो उस बेसिस पर क्या होगा, जो हमारी केंद्र सरकार है वो यहाँ पर आर्टिकल 355 को लेकर आ सकती है। तो आर्टिकल 355 के अंदर सिर्फ प्रोविजंस बताए हैं, ठीक है, कि प्रोविजंस क्या क्या है। अब इसको लागू करने के लिए, इसको फुलफिल करने के लिए बनाया गया है आर्टिकल 356, ठीक है। तो 355 में सारी बातें बता दी, अब फुलफिल करने के लिए 356 बनाया गया, इसका अगला वाला ही। 356 के अंदर बिल्कुल सेम बातें बोली गई हैं कि भाई मान लो कोई राज्य है जो कि सही से संविधान को फॉलो नहीं कर रहा है, तो वहां पर क्या होगा, वहां पर जो सेंटर है, हमारी केंद्र सरकार है, वो अपना रूल लगाएगी, और इसी को हम लोग यहां पर बोलते हैं स्टेट इमरजेंसी, या फिर आप प्रेसिडेंट रूल के नाम से इसको जानते हो। क्लियर हुआ? अब आर्टिकल 356 के बारे में आपको पता चल चुका है कि क्या होता है। यहाँ पर आप लोगों को देख लिया कि हाँ प्रेसिडेंट जो है यहाँ पर ये सारे काम करते हैं, प्रेसिडेंट का यहाँ पर एक रूल लग जाता है, प्रेसिडेंट के हाथ में पावर्स आ जाती हैं। आर्टिकल 356 के दौरान क्या होता है, जो प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट के पास पूरी तरह से पावर्स है कि वो घोषणा कर सकें। अगर वो सेटिस्फाई हैं कि हाँ सिचुएशन काफ़ी खराब हो चुकी है, हो चुकी है राज्य के अंदर, और जो राज्य है वो यहाँ पर संविधान को बिल्कुल फॉलो नहीं कर रहा है, तो उस बेसिस पर जो है यहाँ पर इमरजेंसी लग सकती है। वैसे ही आपको आर्टिकल 365 के अंदर देखने को मिलेगा। मतलब ये है कि प्रेसिडेंट रूल को इंपोज जब किया जाता है तो प्रेसिडेंट रूल को लागू करने के लिए आर्टिकल 356 भी आपको देखने को मिलेगा, प्लस यहां पर आपको आर्टिकल 365 भी देखने को मिलता है। वही सेम बात है कि भाई यहां पर जो स्टेट्स है वो यहां पर क्या है, केंद्र सरकार की बात नहीं मान रही है। तब ये जो आर्टिकल 365 है इसके अंदर चीजें बदल जाती हैं, ये हटकर है थोड़ा सा, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है ये हटकर क्या है कि यहां पर क्या होता है कि मान लो केंद्र सरकार ने ये ऑर्डर दिया कि भाई ये सबको फॉलो करना है, लेकिन यहां पर क्या हुआ, कुछ स्टेट ने इसको फॉलो नहीं किया, तो वहां पर उस कंडीशन में आर्टिकल 365 काम करता है। तो आप कह सकते हो जो स्टेट है वो राज्यों की, सॉरी जो हमारी स्टेट है वो हमारी केंद्र सरकार की नहीं सुन रहा है, तो उस कंडीशन के अंदर भी यहाँ पर जो प्रेसिडेंट है वो अपने हाथ में सारी पावर्स ले सकते हैं।
क्लियर हुआ? तो ये प्रेसिडेंट रूल तो आपको समझ में आ गया कि प्रेसिडेंट रूल कैसे कैसे कहां कहां पर होता है। बट प्रेसिडेंट रूल स्पेसिफिकली 356 के अंदर बताया गया है, जैसे मैंने आपको बताया 355 में सारी बातें उसको फुलफिल करना है कैसे, वो 356 के अंदर बताया गया। अब फुलफिल करने के लिए क्या क्या चीज़ें होती हैं आपको मैं बता देता हूं इसके बारे में। सबसे पहली बात देखो, दो कंडीशन होनी चाहिए, वो कंडीशन आपको पता चल चुका है कि हाँ क्या है, वापस से वही रिपीटेड बात है कि हाँ स्टेट जब संविधान के प्रोविजंस को फॉलो नहीं कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पर आप कह सकते हो कि जब दूसरी कंडीशन ये आती है कि मान लो जो स्टेट है, स्टेट के अंदर एक गवर्नर है, गवर्नर ने प्रेसिडेंट को यहाँ पर खत लिख दिया कि भाई यहाँ पर क्या हो रहा है, जो स्टेट है स्टेट यहाँ पर सही से अपना गवर्नेंस नहीं कर पा रहा है, तो इसकी वजह से क्या होगा, जो गवर्नर ने बोल दिया कि भाई यहाँ पर हमारे यहाँ पर प्रेसिडेंट रूल लगा दो, तो इस कंडीशन पे भी लगाया जा सकता है। तो ये दो कंडीशन तो आपको पता चल चुकी हैं। बट क्वेश्चन यह है, क्या तुरंत प्रेसिडेंट के पास ये इन्फॉर्मेशन आते ही या फिर प्रेसिडेंट सेटिस्फाई होते ही क्या तुरंत प्रेसिडेंट रूल लगा देंगे? नहीं। प्रेसिडेंट रूल लगाने के पीछे के काफ़ी सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। सबसे पहली बात, यहाँ पर पार्लियामेंट का एक काफ़ी बड़ा रोल आता है। क्या होता है कि देखो यहाँ पर पार्लियामेंट से अप्रूवल लेना होगा। मान लो जैसे कि आज ये तारीख है, कोई भी आज पर्टिकुलर तारीख है, आज इस पर्टिकुलर स्टेट के अंदर ये प्रेसिडेंट रूल लगाने के बारे में चर्चा की गई, आज प्रेसिडेंट रूल लगाया गया, तो आज यहाँ पर लगाएंगे तो इसको दो महीने के अंदर अंदर पार्लियामेंट का अप्रूवल चाहिए। दो महीने के अंदर अंदर पार्लियामेंट का अप्रूवल किस प्रकार से होगा, तो राज्यसभा लोकसभा दोनों का यहाँ पर अप्रूवल मिले, मिलना चाहिए सिंपल मेजोरिटी से। अब यहाँ पर अप्रूवल मिल जाएगा तो क्या होगा, ये जो मतलब इमरजेंसी लगा रखी है, प्रेसिडेंट रूल लगा रखा है, ये यहाँ पर इसको आगे बढ़ा दिया जाएगा। आगे कब तक बढ़ा दिया जाएगा, तो आगे इसको मतलब पूरा छह महीने तक कर दिया जाएगा। तो मतलब जिस तारीख को ये इमरजेंसी लगाई गई थी उस तारीख से छह महीने तक वो इमरजेंसी लगी रहेगी। क्लियर हुआ? वो प्रेसिडेंट रूल चलता रहेगा। प्लस अब आपका क्वेश्चन होगा, क्या जो प्रेसिडेंट रूल है वो सिर्फ छह महीने के लिए होता है? तो ऐसा नहीं है। छह महीने के बाद अगर जरूरत पड़ रही है कि राज्य के अंदर कि हाँ सिचुएशन सही नहीं हुई है, आगे भी प्रेसिडेंट रूल को लेकर चलना पड़ेगा, तो आगे छह महीने तक कंटिन्यू किया जा सकता है, फिर आगे छह महीने तक कंटिन्यू किया जा सकता है। ऐसे छह छह महीने कर कर सिर्फ और सिर्फ तीन साल तक यहाँ पर प्रेसिडेंट रूल को लगाया जा सकता है। ठीक है, छह छह महीने कंटिन्यू कर कर। क्लियर हुआ? हर छह महीने बाद यहाँ पर पार्लियामेंट के अप्रूवल की आवश्यकता यहाँ पर पड़ जाती है। फिर एक क्वेश्चन दिमाग में और आएगा कि अब क्या हम लोग उसको टर्मिनेट कर सकते हैं, मतलब इसको हटाया कैसे जाएगा? तो प्रेसिडेंट के पास सारी पावर्स हैं, प्रेसिडेंट को लगता है कि भाई सिचुएशन सही हो चुकी है, अब तो क्या होगा, हटा दो, तो प्रेसिडेंट हटा देंगे। और अब आपका एक और क्वेश्चन होगा, तो हमने ये तो देखा कि अप्रूव करने के लिए तो पार्लियामेंट का रोल आ रहा है, क्या हटाने के लिए भी पार्लियामेंट का रोल आता है? तो नहीं, उसको हटाने के लिए सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंट के पास पावर है, प्रेसिडेंट को लग रहा है सिचुएशन सही है तो उसको हटा देंगे। क्लियर हुआ? आई होप आप लोग को प्रेसिडेंट रूल समझ में आ चुका है। नेशनल इमरजेंसी, स्टेट इमरजेंसी क्या है वो आपको समझ में आ चुकी है। ठीक है, अभी यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा और बताऊंगा। इमरजेंसी प्रोविजंस में जब हम लोग आते हैं तो मैंने आपको बताया ना, हमने पर्टिकुलरली तीन इमरजेंसी के बारे में पढ़ा। एक हमने पढ़ा नेशनल इमरजेंसी, दूसरा स्टेट इमरजेंसी, तीसरा फाइनेंशियल इमरजेंसी। तो जो आपने सेकंड वाला स्टेट इमरजेंसी है वो तो डिटेल से पढ़ लिया, अभी हमने थोड़ी देर पहले कवर किया है प्रेसिडेंट रूल के बारे में। लेकिन अब बात करते हैं नेशनल इमरजेंसी के बारे में। जो नेशनल इमरजेंसी है वो आर्टिकल 352 के अंदर आपको मेंशन देखने को मिलेगी। नेशनल इमरजेंसी लगाई जा सकती है जब कोई वॉर वाली सिचुएशन हो, एक्सटर्नल अग्रेशन हो, ठीक है, या फिर आर्म्ड रिबेलियन मतलब कि कोई इंटरनल डिस्टर्बेंस हो, तो इस कंडीशन पर यहाँ पर नेशनल इमरजेंसी लगाई जा सकती है, आप लोग को ध्यान रखना है।
क्लियर हुआ? और इसका डिक्लेरेशन वगैरह हो सकता है, जैसे मैंने आपको बताया कोई एक्सटर्नल इमरजेंसी आ गई हो या फिर इंटरनल इमरजेंसी हो, या फिर यहाँ पर आप कह सकते हो कि कोई वॉर वाली कंडीशन हो रही हो, तो उसके बेसिस पर नेशनल इमरजेंसी लगाई जा सकती है। एक क्वेश्चन और दिमाग में आएगा कि सर क्या अभी तक इमरजेंसी लगाई गई है? हाँ, अभी तक इमरजेंसी लगाई गई है, लेकिन अभी तक सिर्फ और सिर्फ हमारे हमने नेशनल इमरजेंसी लगाई है। कब कब लगाई गई है? तो भारत में यहाँ पर इतिहास में अभी तक तीन बार नेशनल इमरजेंसी लगाई गई है। वो तीन बार कौन कौन से समय है? तो एक समय यहाँ पर, एक सेकेंड क्लियर पेज पर चलते हैं। तो तीन बार यहाँ पर नेशनल इमरजेंसी लगाई गई है, ध्यान रखना। पहली जो इमरजेंसी लगाई गई थी वो लगाई गई थी 1962 से लेकर 1968 के बीच में, ठीक है। इंडो चाइना जो वॉर चल रहा था, इंडो पाकिस्तान वॉर चल रहा था, तब तक ये आगे कंटिन्यू करते रहे। सिचुएशन सही नहीं थी, इस वजह से आगे तक कंटिन्यू उसको करते रहे। उसके बाद जो दूसरी इमरजेंसी लगती है वो लगती है 1971 के अंदर, जब इंडो पाकिस्तान वॉर यहाँ पर चल रहा था, कंटिन्यूअस यहाँ पर लगातार आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद तीसरी यहाँ पर जो इमरजेंसी लगती है वो लगती है इंदिरा गांधी जी के समय पर। अब ये तो यहाँ पर ऊपर वाली जो दोनों इमरजेंसी है तो वॉर वाली कंडीशन पर लगी है। अभी मैंने आपको बताया एक वॉर वाली कंडीशन होगी तब भी इमरजेंसी लगेगी। लेकिन जो जब यहाँ पर 1975 में इमरजेंसी लगती है, ठीक है, 1975 में जब इंदिरा गांधी जी इमरजेंसी लगाती हैं, वो इंटरनल डिस्टर्बेंस के यहाँ पर कॉन्सेप्ट के बेसिस पर इस इमरजेंसी को लगाया जाता है। क्लियर हुआ? तो ये तीन इमरजेंसी लग चुकी हैं। आई होप आप लोग यहाँ पर इसके बारे में समझ चुके हो। तो नेशनल इमरजेंसी समझ में आ गया। अब बात करते हैं हम लोग किसके बारे में, फाइनेंशियल इमरजेंसी के बारे में। तो लास्ट आती है फाइनेंशियल इमरजेंसी। फाइनेंशियल इमरजेंसी के अंदर आर्टिकल 360 के अंदर आपको पावर्स देखने को मिलेंगी कि जो प्रेसिडेंट है वो यहाँ पर सेटिस्फाई हो जाए कि बिल्कुल सिचुएशन खराब है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी ज़्यादा अच्छी है नहीं, तो उसके बेसिस पर फाइनेंशियल इमरजेंसी को लगाया जा सकता है। फिर एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो ये कि जब ये इमरजेंसी लगाई जाती है तो इस इमरजेंसी को लगाने से जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं उनके ऊपर क्या अफेक्ट पड़ता है ये भी बता दो। बिल्कुल यहाँ पर इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपको ध्यान रखना है। देखो जो फंडामेंटल राइट्स हैं आर्टिकल 19 के अंदर आपको पता होगा आपके फंडामेंटल राइट्स है 12 से 35 तक जितने भी आपको देखने को मिलते हैं, तो इसको सस्पेंड करने का जो प्रोविजन है वो आर्टिकल 358 के अंदर देखने को मिलेगा। अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 358, 358 के अकॉर्डिंग बात करें, जब यहाँ पर कोई नेशनल इमरजेंसी की घोषणा हो जाती है तो ये क्या करता है, छह फंडामेंटल राइट्स को अंडर आर्टिकल 19 ऑटोमेटिकली सस्पेंड कर देता है। तो मतलब हमारे फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड हो जाते हैं, लेकिन किस किस को छोड़कर आर्टिकल 21 को छोड़ दिया जाता है, आर्टिकल 20 को छोड़ दिया जाता है, उसके बाद यहाँ पर हमारे फंडामेंटल राइट्स बाकी सस्पेंड हो जाते हैं। क्लियर हुआ? आई होप आप लोग यहाँ पर इसको समझ चुके होंगे। जो आपका right to life and personal liberty वाला है वो छोड़ दिया जाता है, बाकी सारे जो फंडामेंटल राइट्स है वो यहाँ पर सस्पेंड हो जाते हैं। क्लियर हुआ? फिर उसके बाद बताया गया कि भाई जो ये नेशनल इमरजेंसी लगती है तब तो यहाँ पर आपके जो ये राइट्स हैं वो सस्पेंड होते हैं, लेकिन ध्यान रखना जब यहाँ पर प्रेसिडेंट रूल या फाइनेंशियल इमरजेंसी लगती है तब आपके फंडामेंटल राइट्स के ऊपर कोई अफेक्ट नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ नेशनल इमरजेंसी की कंडीशन में ये फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड हो पाते हैं। क्लियर हुआ? तो ये आई होप आप लोग यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ों को समझ पाए होंगे। उसके बाद मतलब काफ़ी लंबा आर्टिकल हो गया क्योंकि इंपॉर्टेंट था तो इसके बारे में आपको पता भी होना चाहिए।
उसके बाद हमने 27 मार्च को वर्ल्ड थिएटर डे सेलिब्रेट किया था, जिसके बेसिस पर एक आर्टिकल आया था कि वर्ल्ड थिएटर डे को सेलिब्रेट किया गया 27 मार्च को। क्यों किया जाता है दुनिया भर में? ताकि क्या कर सकें हम लोग, जो थिएटर है, जो आर्ट फॉर्म है, उसकी इंपॉर्टेंस को हम लोग बढ़ावा दे सकें। उसके बाद अगला आर्टिकल आया था, इंपॉर्टेंट है, lead in the blood lead, lead in the blood of thousand childrens, मतलब हज़ारों बच्चों के खून के अंदर लेड पाया गया है। अब लेड क्या है? लेड एक केमिकल एलिमेंट है जो कि बहुत ज़्यादा खतरनाक बन जाता है। देखो बहुत सारा, बहुत ज़्यादा लेवल का लेड पाया गया हज़ारों बच्चों के अंदर, ऐसी इन्फॉर्मेशन निकल कर आती है। और ये कहाँ पे पाया गया? जाम्बिया के अंदर। तो जाम्बिया आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। जाम्बिया के अंदर ये काबवे माइंस देखने को मिलेगी। यहीं पर यहाँ पर जो बच्चे हैं उनके अंदर, उनके खून के अंदर लेड पाया गया। लेड आपको इस प्रकार से ब्लैक कलर का देखने को मिलता है। अगर हम बात करें लेड की, तो ये जो लेड है ये अपने आप में एक जहर देखने को मिल जाता है। अगर इसको ज़्यादा मात्रा में कोई भी कंज्यूम कर ले तो उसको फटीग यानी थकान, उसके बाद एब्डोमिनल पेन, नौसिया, डायरिया या भूख ना लगना, एनीमिया वाली कंडीशन होना, खून का कम हो जाना, ठीक है, तो ये सारी सिचुएशन का आ जाती हैं। प्लस यहाँ पर जो गम्स होते हैं हमारे मुँह हैं उसके अंदर डार्क लाइन क्रिएट हो जाना, मसल पैरालिसिस हो जाना और शरीर कमज़ोर हो जाना, तो ये सारी चीज़ें नज़र आती हैं किसी के अंदर भी जब यहाँ पर लेड बढ़ जाता है तो। और जो बच्चे हैं खासकर छः साल के आसपास के हैं, अगर हम लोग इनके बारे में बात करें तो इनको सबसे ज़्यादा बुरी तरह से अफेक्ट करता है ये लेड। आपको ध्यान रखना है लेड की वजह से क्या क्या चीज़ें होती हैं, मैंने भी आप लोग को थोड़ी देर ऊपर ही बताया है। जब हम लोग पीरियोडिक टेबल की देखते हैं तो पीरियोडिक टेबल के अंदर आपको यहाँ पर लेड देखने को मिलेगा। लेड के बारे में जान लेना, इसका सिंबल है पीबी, इसका एटॉमिक नंबर 82 देखने को मिलता है, एटॉमिक वेट 207.2 है। उसके बाद लेड की वजह से क्या होता है, अगर कोई बॉडी के अंदर लेड की मात्रा बढ़ जाए तो आईक्यू लेवल कम हो जाता है, ब्लड के अंदर कमी देखने को मिलती है, किडनी इंपेयरमेंट, किडनी डैमेज देखने को मिलती है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के अंदर काफ़ी सारी कमी देखने को मिलती है, स्पर्म काउंट काफ़ी कम हो जाता है, नर्वस सिस्टम यहाँ पर डैमेज हो जाता है, प्लस यहाँ पर जो बोन है उसका साथ साथ यहाँ पर जो मैस्कुलर ग्रोथ है, मसल्स है, वो यहाँ पर कम हो जाती हैं और ब्रेन के ऊपर काफ़ी बुरा इंपैक्ट पड़ता है, आईक्यू लेवल गिर जाता है, लर्निंग सही से नहीं हो पाती है, लर्निंग पावर कमज़ोर हो जाती है, बिहेवियरल प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, प्लस सुनने में भी यहाँ पर काफ़ी सारी परेशानियाँ आती हैं। क्लियर हुआ? तो ये लेड पॉइजनिंग के बारे में बात हो गई। लेड है क्या? तो यहाँ पर नेचुरली पाए जाने वाला आप एक टॉक्सिक मेटल है जो कि अर्थ क्रस्ट में पाया जाता है, ठीक है। आप देख पाओगे यहाँ पर पृथ्वी में पाया जाने वाला एक आपको ये टॉक्सिक मेटल देखने को मिलेगा और बोला गया कि भाई इसकी वजह से क्या क्या नुकसान होता है वो मैंने आप लोगों को बता ही दिया है। उसके बाद क्या देखते हैं हम लोग, जो हमारे पास एक इंपॉर्टेंट बॉडी है institute for health metrics and evaluation, इसके थ्रू बताया गया लेड की वजह से काफ़ी सारे लोगों की जान गई है, ठीक है। लगभग यहाँ पर 9 लाख के आसपास लोगों की जान गई है 2019 के अंदर लेड की वजह से, और 21.7 मिलियन जो यहाँ पर आप कह सकते हो कि जाने हैं वो कहीं ना कहीं डिसेबिलिटी के से सफ़र कर रही हैं, उनको भी कहीं ना कहीं काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हुई उनकी लाइफ के अंदर। और जितना भी ये सारा प्रॉब्लम क्रिएट हुआ है वो सब लो और मिडिल इनकम कंट्रीज़ के अंदर हुआ है, ऐसा यहाँ पे बताया गया। प्लस अब डब्ल्यू एच ओ का रिस्पॉन्स क्या है, डब्ल्यू एच ओ ने तो बोल दिया भाई कि हम लोग को ज़रूरत है लेड को ख़त्म करें पूरी तरह से। जो पेंट होता है उसके अंदर भी लेड का इस्तेमाल होता है, तो उसको एलिमिनेट करने के लिए डब्ल्यू एच ओ काफ़ी काम कर रहा है। और भारत क्या कर रहा है, तो भारत ने यहाँ पर एक रूल बना रखा है, regulation on lead content in household and decorative paints rules two thousand 16। तो मतलब यहाँ पर काफ़ी सारी पेंट्स होते हैं जिसके अंदर लेड का इस्तेमाल होता है, काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जिसके अंदर लेड का यूज़ होता है, उसको रेगुलेट करने के लिए यहाँ पर भारत इस रूल को लेकर चलता है। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कशन किया था जी सैट सेवन बी सैटेलाइट के बारे में। तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने यहाँ पर एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी दे दी है कि भाई हाँ जी सैट सेवन जो बी सैटेलाइट है इसको हम लोग यहाँ पर रेडी करेंगे। जो ये सैटेलाइट है ये हमारी इंडियन आर्मी को डेडिकेट किया जाएगा। आपको ध्यान रखना है मिलिट्री के पर्सपेक्टिव से सैटेलाइट है और मिलिट्री के पर्सपेक्टिव से इतिहास में आपको यहाँ पर भारत की दो सैटेलाइट देखने को मिलती हैं। इंडिया की जो मिलिट्री सैटेलाइट है उसका एक का नाम है जी सैट सेवन। देखो जी सैट अभी हम बात कर रहे हैं कौन से वाले की, जी सैट सेवन बी के बारे में। इससे पहले जी सैट सीरीज़ के बारे में ज़रूर जान लेना। जी सैट सीरीज़ के बारे में जब बात करते हैं तो आता है एक जी सैट सेवन, दूसरा आता है G sat seven A. G sat seven जिसका नाम रुक्मिणी है और जी सैट सेवन ए जिसका नाम एंग्री बर्ड है। जो जी सैट सेवन वाली है ये मिलिट्री सैटेलाइट है और जी सैट सेवन ए वाली हमारी इंडियन नेवी के लिए बनी हुई है। मतलब आप कह सकते हो जो ऊपर वाली सेवन वाली है ये इंडियन नेवी के लिए बनाई गई है और सेवन ए वाली एयरफोर्स के लिए बनाई गई है। नाउ अब हमारी आर्मी के लिए ये वाली सैटेलाइट तैयार हो रही है जी सैट सेवन बी, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, आर्मी को मदद मिलेगी और आर्मी क्या कर पाएगी, अपनी कम्युनिकेशन को यहाँ पर पूरी तरह से कर पाएगी। आर्मी की कम्युनिकेशन में यहाँ पर ये सैटेलाइट हेल्प करने वाला है। प्लस बॉर्डर के ऊपर हमें काफ़ी मदद मिलेगी। बॉर्डर की जब हम बात करते हैं तो सबसे बड़ा खतरा हमारे लिए चाइना पाकिस्तान बन जाता है, तो उसमें हम लोग को काफ़ी मदद मिलने वाली है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। बाकी दो सैटेलाइट्स कौन कौन सी है वो हमने कवर कर ही लिया। फिर उसके बाद वर्ल्ड वाटर डे 2022 काफ़ी चर्चा में था, तो वर्ल्ड वाटर डे 2022 को हम लोग यहाँ पर सेलिब्रेट कर चुके हैं। 22 मार्च को इसको सेलिब्रेट किया गया था, आप लोग इसके बारे में ज़रूर ध्यान रख सकते हो। और यहाँ पर क्या हुआ, इस वर्ल्ड वाटर डे के अवसर पर क्या हुआ, एक एच टू ओ करके एक वाटर वाइज प्रोग्राम चलाया गया बच्चों के लिए, जहाँ पर पानी की अहमता को बताया गया। कुछ खास बातें यहाँ पर है नहीं, बस खाली ध्यान रखना। लेकिन खास बात यहाँ पर यह आ जाता है कि यूनेस्को ने ये सारी चीज़ें कंडक्ट करी थी। जो तो यूनेस्को क्या है, यूनेस्को की फुल फॉर्म आपको पता ही होगा, ठीक है, United Nation Educational Scientific Cultural Organisation इसकी फुल फॉर्म है। देन उसके बाद यहाँ पे बताया गया, देखो यूनेस्को है, इस बॉडी के बारे में जान लो। यूनेस्को जो प्रोग्राम है ये कहीं ना कहीं हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के अंदर काफ़ी बड़ी मदद करता है। जो हमारे तीस गोल, सत्रह गोल हैं 2030 तक जो हमें अचीव करना है उसमें यहाँ पर हेल्प करता है। प्लस साथ ही साथ बताया गया यूनेस्को के अंदर आपको 193 मेंबर्स देखने को मिलेंगे, 11 एसोसिएट मेंबर्स देखने को मिलेंगे। इंडिया ने यूनेस्को को ज्वाइन किया था 1946 के अंदर में। 2019 के अंदर क्या हुआ, यूएसए और इसराइल ने यहाँ पर फॉर्मली क्विट कर दिया था यूनेस्को का। यूनेस्को का हेडक्वार्टर आपको पेरिस यानी फ्रांस में देखने को मिल जाता है। क्लियर हुआ? तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी। बाकी बाकी आपको यूनेस्को के अलग अलग इनिशिएटिव देखने को मिल जाते हैं। इस इनिशिएटिव के बारे में एक बार पढ़ सकते हो, अदरवाइज यहाँ पर कुछ खास बातें हैं नहीं, ठीक है। फिर आपकी प्रैक्टिस के लिए कुछ क्वेश्चंस लगा रखे हैं, इन क्वेश्चंस को भी आप लोग जरूर अटेम्प्ट कर सकते हो। देन उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने बुखारेस्ट नाइन के बारे में जाना था। बुखारेस्ट नाइन यानी बी नाइन, ठीक है। अभी यहाँ पर क्या हुआ है, बुखारेस्ट नाइन यानी बी नाइन, इन नौ देशों ने क्या किया, एक लेटर लिखा, एक रिपोर्ट लिखी है Indian Express को, और उस रिपोर्ट के अंदर बताया कि भाई जितनी बुराई इंडिया के अंदर नेटो की हो रही है उतना बुरा नेटो नहीं है, ठीक है। हालांकि रशिया बुरा है, नेटो इतना बुरा नहीं है, ऐसा यहाँ पर बुखारेस्ट नाइन ने बोला है। बुखारेस्ट नाइन यहाँ पर बुखारेस्ट कहाँ से वर्ड आता है तो आपको समझना होगा, रोमानिया की कैपिटल है बुखारेस्ट, इसी के ऊपर यह वर्ड नाम रखा गया है।
ठीक है, जब हम लोग बात करते हैं बुखारेस्ट नाइन की तो विकीपीडिया क्या बोलता है, यहाँ आपको नौ देश देखने को मिलेंगे इसके अंदर। ठीक है, बी नाइन कंट्रीज के अंदर कौन कौन से नौ देश हैं? Bulgaria, check Republic, Estonia, Hungary, Latvia, Lithuania, Poland, Romania and Slovakia. अब ये सारे देश आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे मैप में। ठीक है, ये जैसा आप लोगों को नजर आ रहा होगा। अब क्या है ना कि आप लोग जब वर्ल्ड मैप देखते हो तो इस मैप में आपको इधर रशिया नज़र आएगा, इधर आपको बी नाइन कंट्रीज देखने को मिल जाएंगी। ठीक है, वो नौ देश जिनका नाम मैंने अभी लिया था, प्लस यहीं पर यूक्रेन देखने को मिलेगा। रशिया लगातार यूक्रेन पर अटैक कर रहा है, उसके पीछे का रीज़न आपको पता है क्या है कि यूक्रेन कह रहा है मैं नाटो को ज्वाइन करूंगा, इस वजह से मैं अटैक कर रहा हूं। रशिया यहाँ पर बेसिकली यही बोलता है कि देखो रशिया यही बोलता है कि यूक्रेन अगर नाटो को ज्वाइन ना करे तो यहाँ पर उसके ऊपर अटैक भी नहीं होगा, सिंपल सी बात है। तो बट क्या है, हुआ क्या कि यूक्रेन ने इस चीज़ के ऊपर ज़्यादा जोर डाला था, जिसकी वजह से आज के टाइम पर सिनेरियो काफ़ी ख़राब हुआ। तो यहाँ पे बोला जा रहा ये है कि लगातार जितने मतलब दुनिया भर में आर्टिकल्स पब्लिश हो रहे हैं वो ये है कि नेटो अपने आप को एक्सपेंड कर रहा है। नेटो बेसिकली एक संगठन है जहाँ पर तीस देश आपको देखने को मिलेंगे। पहले कम हुआ करते थे, धीरे धीरे इसके अंदर और देश बढ़ चुके हैं। ठीक है, अगर आप लोग यहाँ पर इसको देखो इस वाले पिक्चर को, तो एक सेकेंड, ये, ये आपको नेटो का पिक्चर देखने को मिलेगा। 1949 में कुछ ये देश हुआ करते थे, फिर 1952 से लेकर 1990 के बीच में ये देश बने, मतलब ये भी यहाँ पर नेटो के अंदर आ गए। फिर ऐसे आप देख पाओगे बहुत सारे देश नेटो के अंदर आ गए। लास्ट यहाँ पर नॉर्थ मैसेडोनिया जो है ये नेटो के अंदर आ गया। तो नेटो यहाँ पर बढ़ता रहा, बढ़ता रहा, बढ़ता रहा। और फिर उसके बाद खबरें सारी यही आपको देखने को मिलेंगी कि नेटो की चाल है, नेटो लगातार बढ़ रहा है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर यूक्रेन को भी अपने हिस्से में ले लेगा। तो अब बी नाइन कंट्रीज़ ने ये बोला कि भाई देखो नेटो गलत नहीं है और नेटो को हम ज्वाइन, मतलब देखो ये जो बी नाइन कंट्रीज़ हैं सबसे बड़ी बात ये नेटो का ही हिस्सा आपको देखने को मिलेंगे। जितने मैंने अपनी नाम लिया, बुल्गेरिया, एस्टोनिया, लातविया, ये सब आपको नेटो का हिस्सा ही देखने को मिलेंगे। तो इनका कहना यह है कि देखो नेटो गलत नहीं है पहली बात तो, और जो आप लोग कह रहे हो नेटो यहाँ पर अपनी पावर को बढ़ा रहा है, इधर बढ़ रहा है, तो यहाँ पर वो चीज़ें भी गलत नहीं है। ठीक है, कि मतलब कि वो चीज़ें भी आपको गलत देखने को मिलेंगी, क्योंकि यहाँ पर आप लोग देख पाओगे एक तरफ रशिया है, रशिया भी तो ये काम कर रहा है ना, रशिया ने भी तो काफ़ी सारी कंट्रीज़ को इंक्लूड कर रखा है, क्योंकि अपने आप में पहले यूएसएसआर हुआ करता था। यूएसएसआर जब यहाँ पर ये टूटा है उसके बाद ही यहाँ पर ये पंद्रह देश निकल कर आए, ये आपको पता होगा। तो आज के टाइम पर जो नेटो है वो अपने आप को एक्सपेंड नहीं कर रहा है, और ये जो कुछ कंट्रीज़ है बी नाइन कंट्रीज़, इनका कहना यह है कि यहाँ पर एक्सपेंड नहीं कर रहा, हम लोग नेटो का पार्ट है, हम लोग यहाँ पर खुश हैं, और बेसिकली हमारे यहाँ पर डेमोक्रेसी है, ये सबसे बड़ी बात है। क्योंकि यहाँ पर क्या है, इन कंट्रीज़ के अंदर आपको डेमोक्रेसी देखने को मिलेगी, डेमोक्रेसी जहाँ पर सभी लोग मिलकर अपनी सरकार को बैठा रहे हैं, और बाकी रशिया वगैरह के अंदर आपको डेमोक्रेसी नहीं देखने को मिलती है, वहाँ पर आपको ऑटोक्रेसी देखने को मिलती है रशिया चाइना के अंदर। मतलब डेमोक्रेसी को दबा दिया जाता है, अपने हिसाब से एक जना जो है पूरी तरह से रूल करता है। तो इन कंट्रीज का कहना यह है कि भाई नाटो के बारे में जो भी आप लोग गलत बातें फैला रहे हो वो बिल्कुल भी सही नहीं है।
इन्होंने Indian Express को एक रिपोर्ट लिखा और बोला कि भाई नेटो के बारे में ऐसी चीज़ें मत छापो और खासकर आप लोग ये भी दिखाओ, रशिया की हकीकत हकीकत भी दिखाओ। और यहाँ पर कंट्रीज़ बेसिकली आज के टाइम पर जो भी नेटो के अंदर है वो आप देख पाओगे डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ देखने को मिलेंगी और जो बी नाइन कंट्रीज़ है इनको डेमोक्रेसी पसंद है। तो इसी के बेसिस पर ये आर्टिकल लिखा गया था। I hope आप लोग यहाँ पर इसको काफ़ी अच्छे से समझ चुके हो। बुखारेस्ट नाइन क्या है, इसके अंदर बी नाइन कंट्रीज़ कौन कौन सी हैं ये याद रखना। बाकी यूपीएससी ने 2014 में एक क्वेश्चन पूछा था कि भाई ब्रिक्स के रिगार्डिंग ही जो ब्रिक्स का पहला समिट है ये कहाँ पे हुआ था, ये रियो डी जेनेरियो में हुआ था, ऐसा इन्होंने पहला स्टेटमेंट दिया है। पहला स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, दूसरा स्टेटमेंट सही है कि साउथ अफ्रीका ब्रिक्स का पार्ट है। तो इसके बेसिस पर आप देख पाओगे जो हमारा करेक्ट आंसर है बी, इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। फिर उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने इंडिया मालदीव्स के रिलेशंस के बारे में पढ़ा था। इंडिया मालदीव्स की दोस्ती कहाँ पर चल रही है वो हमने कवर किया था। हुआ क्या है कि National College for Policing and Law Enforcement का उद्घाटन किया गया भारत के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर के थ्रू। अपने दो दिन की विजिट हुई करी है जिन्होंने मालदीव्स के अंदर। तो दो दिन की विजिट पर मालदीव्स गए। मालदीव्स कहाँ पर है, आपको इंडिया का मैप ऊपर देखने को मिलेगा, नीचे मालदीव्स देखने को मिलेगा। मालदीव्स की कैपिटल माले आपको देखने को मिल जाएगी। यहीं पर उद्घाटन किया गया एक पर्टिकुलर बॉडी का जिसका नाम है National College for Policing and Law Enforcement. अब क्या है, मालदीव्स के बारे में जान लो तो मालदीव्स की कैपिटल माले, उसके बाद ये एशिया के अंदर आने वाला यहाँ पर एक कंट्री है, इसकी पॉपुलेशन 5.41 लाख के आसपास है। 2020 के अकॉर्डिंग बात करें तो प्रेसिडेंट यहाँ के इब्राहिम मोहम्मद सोही देखने को मिल जाएंगे। प्लस ये जो बॉडी बनाई गई है अभी भारत के थ्रू, वहाँ पर ये बॉडी क्या काम करेगी, ये बॉडी यहाँ पर मालदीव्स के अंदर रूल्स एंड रेगुलेशन को मदद करेगी। और वहाँ पर आप कह सकते हो क्या होगा, मालदीव्स के अंदर यहाँ पर जो इनका ड्रग ट्रैफिकिंग वगैरह है इसको यहाँ पर ख़त्म करने में मदद करेगी। प्लस जो आतंकवाद वगैरह है इसको यहाँ पर रोकने में मदद करेगी। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है। प्लस विजिट में और भी काफ़ी सारी चर्चा की गई है। ट्रेनिंग को लेकर एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को साइन किया गया, जिसको आ, मतलब कि साइन किया है मालदीव्स की पुलिस सर्विस ने, प्लस इंडिया के जो सरदार वल्लभ भाई पटेल नेशनल अकेडमी है इसके बीच में इसको साइन किया गया। और इंडिया ने यहाँ पर जो नंबर ऑफ ट्रेनिंग स्लॉट्स है वो काफ़ी हद तक बढ़ा दिया है मालदीव्स के लिए, ये आपको ध्यान रखना है। तो मतलब ट्रेनिंग के पर्सपेक्टिव से अगर हम बात करें, दोनों कंट्रीज अपने आप में पुलिस को लेकर एक काफ़ी बड़ा कोऑपरेशन करती हुई नजर आ रही हैं। प्लस <clears throat> सॉरी <coughs> सॉरी प्लस उसके बाद क्या हुआ, मालदीव्स के अंदर अगर हम लोग बात करें तो इंडिया ने इन्वेस्टमेंट करने के बारे में चर्चा की गई है। इंडिया का जो एग्जिम बैंक है इसने यहाँ पर प्रोवाइड करवा रखा है लगभग 400 मिलियन डॉलर से ज़्यादा पैसा, ताकि हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर करने वाले हैं इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट मालदीव्स के अंदर, और लगभग इकसठ पुलिस स्टेशन बनाए जाएंगे, फिर डिविजनल हेडक्वार्टर्स वगैरह बनाए जाएंगे, डिटेंशन सेंटर वगैरह भी बनाए जाएंगे मालदीव्स के अंदर में। तो एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन हमारे पास निकल कर आता है। ठीक है, बाकी रिलेशन के बारे में बात करें तो मालदीव्स के रिलेशन कैसे हैं, तो सबसे बड़ी बात मालदीव एक इंपॉर्टेंट कंट्री बन जाता है भारत के लिए। क्यों? क्योंकि ज़्यादातर ट्रेड आपको मालदीव से ही गुजरता हुआ नजर आएगा। ठीक है, मालदीव यहाँ पर है तो ज़्यादातर ट्रेड यहीं से गुजरता है, तो भारत के जो रिलेशन है मालदीव के साथ वो इंपॉर्टेंट होना काफ़ी हद तक ज़रूरी है।
फिर उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख पाओगे, ये तो मैंने आपको पढ़ा दिया। उसके बाद इंडिया मालदीव्स के रिलेशन में सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कोऑपरेशन की। कोऑपरेशन के बारे में जब बात करते हैं तो 1988 में मालदीव्स के अंदर क्या हुआ था, तख्ता पलट हुआ था। अब उस समय भी यहाँ पर क्या हुआ, भारत ने मदद करी और भारत ने ऑपरेशन कैक्टस को चलाया, तो वहाँ पर मालदीव्स की मदद करी हम लोगों ने। प्लस इंडिया मालदीव्स के बीच में एक जॉइंट मिलिट्री अभ्यास होता है जिसको हम लोग एकोवेरिन के नाम से जानते हैं, ये आप लोग को ध्यान में रखना होगा, ठीक है। उसके साथ साथ अलग अलग ग्रुप्स है जहाँ पर इंडिया मालदीव्स दोनों साथ मिलकर काम करते हैं, जैसे कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव हो गया, इसके अंदर यहाँ पर काम करते हैं। बाकी ये जो अखबार हैं बहुत पहले के अखबार हैं, 1988 के आसपास के हैं, जहाँ पे बताया गया कि मालदीव्स के अंदर यहाँ पर मिलिट्री को हो चुका है, मतलब तख्ता पलट हो चुका है, तो वहाँ पर इंडिया ने इनको बचाया था, इंडिया ने अपने जवान भेजकर वहाँ पर सिचुएशन को सही किया है। क्लियर हुआ। बाकी मालदीव्स के अंदर बड़े बड़े डिजास्टर देखने को मिले हैं। 2004 के अंदर सुनामी आई थी, ऐसे बहुत बड़े बड़े डिजास्टर हुए हैं। कोविड नाइन्टीन अपने आप में एक बहुत बड़ा डिजास्टर रहा है। कोविड नाइन्टीन के टाइम पर भारत ने काफ़ी मदद करी है मालदीव्स की, ठीक है। इंडिया का जो वैक्सीन मैत्री इनिशिएटिव है इसमें हमने काफ़ी हेल्प करी है। और उसके बाद आप देख पाओगे हमने मालदीव्स के साथ साथ और भी सीचेल्स, कोमोरोस आइलैंड, मॉरिशस, इन सब की काफ़ी मदद करी, इनको काफ़ी सारे वैक्सीन वगैरह सामान वगैरह पहुँचाया है। क्लियर हुआ। फिर उसके बाद पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट का टाइज आप लोग देखोगे तो मालदीव्स और भारत के पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट काफ़ी हद तक मजबूत हैं, ठीक है। यहाँ पर उसके साथ साथ बताया गया इकोनॉमिक कोऑपरेशन के बारे में बात करें तो ये जो कंट्री है, कंट्री के अंदर मतलब मालदीव्स के अंदर बहुत सारे लोग यहाँ पर घूमने के लिए जाते हैं, तो कंट्री की जो मेजर इकोनॉमी है वो टूरिज्म के ऊपर डिपेंडेंट है, तो भारत भी यहाँ पर बहुत सारे मतलब भारत के बहुत सारे लोग जाते हैं वहाँ पर घूमने घामने के लिए। प्लस इंडिया मालदीव्स के रिलेशन के बीच में जो अड़चन है, सबसे बड़ी अड़चन है रेडिकलाइजेशन। मतलब क्या है कि देखो हमने देखा पिछले कुछ दस सालों में जो बहुत सारे मालदीवियंस लोग हैं वो टेररिस्ट ग्रुप्स को ज्वाइन कर रहे हैं, जैसे इस्लामिक स्टेट हो गया, पाकिस्तान बेस्ड मदरसाज हो गया, इनको ज्वाइन कर रहे हैं। तो इससे पॉसिबिलिटी कि पाकिस्तान कहीं ना कहीं अपना इन्फ्लुएंस मालदीव्स के अंदर बढ़ा लेगा और हमारे बिल्कुल पड़ोसी देश में आ जाएगा, तो यहाँ से एक कंसर्न बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो सबसे बड़ा चैलेंज ये है। दूसरा चैलेंज क्या है कि चाइना एंगल आपको देखने को मिलेगा। चाइना ने काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट मालदीव्स के अंदर कर रखा है, जिसको हम लोग स्ट्रिंग ऑफ पर्ल के नाम से जानते हैं। स्ट्रिंग ऑफ पर्ल की स्ट्रेटजी यह है कि चाइना ने यहाँ पर इस प्रकार से आप देख पाओगे एक मोती की माला बिंदी है, जहाँ पर एक तरीके से इंडिया को घेर रखा है। तो क्या सिर्फ इंडिया को घेर रखा है, इंडिया ने कुछ किया नहीं, तो इंडिया ने भी यहाँ पर नेकलेस ऑफ डायमंड बना रखा है। नेकलेस ऑफ डायमंड का मतलब यह है कि हमने भी चाइना को चारों तरफ से घेर रखा है, जैसा आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ठीक है। यहाँ पर सीचल्स में हमारा इन्वेस्टमेंट है, इधर ओमान का जो दकम पोर्ट है ये भारत के पास इसका एक्सेस है। उसके बाद चाबार का ईरान पोर्ट यहाँ पर भारत ने डेवलप कर रखा है। उसके बाद जो सॉरी ईरान का जो चाबार पोर्ट है इसको भारत ने डेवलप कर रखा है। और भी आप देख पाओगे अलग अलग कंट्रीज़ के अंदर इन्वेस्टमेंट है, अलग अलग पोर्ट्स को हमने डेवलप कर रखा है। तो इस प्रकार से चाइना को हमने घेर रखा है। चाइना सोचता है कि हमने चाइना ने इस प्रकार से हमें घेर रखा है, तो हमने यहाँ पर चाइना को इस प्रकार से घेर रखा है। तो चाइना की जो स्ट्रेटजी है वो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल की कहलाती है, प्लस इंडिया वाली ये वाली जो स्ट्रेटजी है ये नेकलेस ऑफ डायमंड कहलाती है।
क्लियर हुआ। उसके बाद इंडिया ओमान के कोऑपरेशन के बारे में हम लोगों ने यहाँ पर चर्चा की थी कि इंडिया और ओमान दोनों ने मिलकर जो पीओसी है, प्रोग्राम ऑफ कोऑपरेशन, इसको साइन किया है, जिसकी वजह से ये दोनों कंट्रीज़ काफ़ी चर्चा में आई हैं। तो ओमान कहाँ पर स्थित है आप लोग यहाँ पर देख पाओगे, आपको ओमान देखने को मिलेगा। अगर हम लोग पूरे ओवरऑल मैप में देखें तो इधर आपको इंडिया देखने को मिलेगा, ये हमारा महान भारत हुआ, इधर आपको ओमान देखने को मिल जाएगा। अब बात करें पीओसी क्या है, तो ये बेसिकली है प्रोग्राम ऑफ कोऑपरेशन। पीओसी के अंदर अगर हम लोग बात करें तो ये यहाँ पर प्रोग्राम ऑफ कोऑपरेशन के अंदर आपको मेडिसिनल प्लांट्स प्रोसेसिंग को लेकर ये आपको देखने को मिलेगा। तो मतलब ये सारे सेक्टर्स हैं जहाँ पर दोनों कंट्रीज मिलकर कोऑपरेट करेंगी, तो ये सारी चीज़ आप देख पाओगे। ठीक है, कोई फिनटेक सोल्यूशन हो गया, बायोडीजल रिसर्च हो गया, तो अलग अलग सेक्टर में यहाँ पर दोनों मिलकर कोऑपरेट करेंगे। बेसिकली ये इसका मेजर पर्सपेक्टिव है। इंडिया ओमान के रिलेशन मैंने आपको काफ़ी डिटेल से बताए थे। दोनों कंट्रीज़ का जो इतिहास है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा है। दोनों कंट्रीज़ आपको बीच में मतलब अरेबियन सी के इधर और उधर देखने को मिलती हैं। मतलब कि अगर आप लोग मैप देखोगे तो बीचों बीच अरेबियन सी है, इसके इधर ओमान हो गया और इधर यहाँ पर आपको भारत देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो दोनों कंट्रीज़ के बीच में अरेबियन सी है। दोनों कंट्रीज़ का जो जोग्राफिकल, हिस्टोरिकल और कल्चरल रिलेशन है वो कहीं ना कहीं लिंक करता हुआ नजर आता है। प्लस सबसे बड़ी बात तो यह हुई कि जो ओमान के लेट एच एम सुल्तान कबूस थे, ठीक है, इनको गांधी पीस प्राइज दिया गया 2019 के अंदर में, तब से रिलेशन और ज़्यादा मजबूत होते हुए चले गए। डिफेंस रिलेशन के बारे में बात करें तो ओमान और भारत दोनों के मिलिट्री के बीच में काफ़ी सारे अभ्यास होते हैं। दोनों की आर्मी के बीच में अल नजा नाम की अभ्यास होता है, दोनों की एयरफोर्स के बीच में ईस्टर्न ब्रिज नाम का अभ्यास होता है, दोनों के नेवी के बीच में नसीम अल बहर का नाम का अभ्यास होता है। इकोनॉमिक रिलेशंस के बारे में बात करें तो इंडिया यहाँ पर ओमान का टॉप ट्रेडिंग पार्टनर आपको देखने को मिलेगा। ओमान के लिए भारत यहाँ पर तीसरा लार्जेस्ट सोर्स बन जाता है इंपोर्ट के लिए। ये आप लोग को ध्यान रखना है। हम लोग काफ़ी सारी चीज़ें इंपोर्ट और एक्सपोर्ट दोनों ही करते हैं, आप लोग ध्यान रख सकते हो इसके बारे में। अगर हम लोग बात करें तो जो इंडियन कंपनीज हैं उन्होंने बहुत सारा इन्वेस्टमेंट ओमान के अंदर कर रखा है, आयरन, स्टील, सीमेंट, फर्टिलाइजर, इन सभी सेक्टर्स के अंदर में। प्लस भारत ने बहुत सारा इन्वेस्टमेंट ओमान में कर रखा है और ओमान ने भी बहुत सारा इन्वेस्टमेंट इंडिया के अंदर कर रखा है। और इंडिया के बहुत सारे लोग आज के टाइम पर ओमान में रहते हैं, लगभग 6.2 लाख इंडियंस जो है आज के टाइम पर ओमान में रहते हुए नजर आते हैं। आप लोग इसके बारे में ध्यान रख सकते हो इसको ज़रूर, ठीक है। बहुत सारी इंडियन फैमिलीज जो है ओमान में रह रही हैं, लगभग डेढ़ सौ से दो सौ साल मतलब लंबे समय से रहती हुई नजर आ रही हैं। तो आप लोग इमेजिन कर सकते हो कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है ओमान हमारे लिए। प्लस ओमान का इंपॉर्टेंस इसलिए भी है कि भाई आज के टाइम पर बहुत सारी कंट्रीज़ का कंसर्न बढ़ चुका है, तो ओमान हमारी मदद करेगा। प्लस ओमान का इंपॉर्टेंस इसलिए है क्योंकि ओमान का जो ये दकम पोर्ट है, क्योंकि अभी हमने थोड़ी देर पहले ही स्ट्रिंग ऑफ पर्ल के बारे में जाना, ओमान के अंदर आपको दकम पोर्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा। ये जो दकम पोर्ट है इसका एक्सेस यहाँ पर भारत को दिया है और इसकी मदद से हम लोग यहाँ पर चाइना को घेर पाए हैं, अगर आप लोग देखोगे तो, ठीक है। ये दकम पोर्ट हो गया, ठीक है, इसको हमें दे दिया गया और इसका एक्सेस हमारे पास है, जिसकी वजह से हम लोग यहाँ पर चाइना को घेर पाए हैं। क्योंकि यहाँ पर अगर ये पोर्ट हमारे पास नहीं होता तो यहाँ पर गैप लंबा चौड़ा हो जाता, कहीं ना कहीं चाइना का प्रेजेंस यहाँ पर बढ़ जाता। तो यहाँ पर आप देख पाओगे ओमान का एक काफ़ी बड़ा रोल रहा है भारत के लिए।
उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था एक्सपोर्ट प्रिपेयर्ड इंडेक्स 2021 के बारे में। तो गुजरात का नाम अभी यहाँ पर इसके अंदर टॉप पर है। तो गुजरात एक्सपोर्ट के मामले में एक टॉप स्टेट निकल कर आया है। 2021 की रिपोर्ट है, आपको ध्यान रखना है। इसके अंदर महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु, इन सब ये जो स्टेट है, इन सब की जो रैंक है वो गुजरात के नीचे है। तो पहली आपको ध्यान रखना है, एक्सपोर्ट प्रिपेयर्ड इंडेक्स 2021 के अंदर गुजरात ने टॉप किया। गुजरात के बाद महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु, ये सेकंड, थर्ड, फोर्थ रैंक पर आपको देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, गुजरात कहाँ पर स्थित है तो आप लोग यहाँ पर देख पाओगे, ये इंडिया का मैप हुआ, यहाँ पर आपको गुजरात देखने को मिल जाएगा। उसके बाद बताया गया एक्सपोर्ट प्रिपेयर्ड इंडेक्स के ऑब्जेक्टिव। इसका मेजर ऑब्जेक्टिव यही है कि हम लोग क्या कर सकें भाई, ये ये स्टेट जो है पहले से एक्सपोर्ट में काफ़ी अच्छा है, लेकिन कोई अगर प्रॉब्लम्स आ रही हैं उन चैलेंजेस को आइडेंटिफाई किया जाए और प्लस एक्सपोर्ट के मामले को और ज़्यादा बढ़ाया जाए। ठीक है, ये यहाँ पर इसका मेजर फंक्शन देखने को मिलता है। प्लस परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो परफॉर्मेंस के बेसिस पर आप देख पाओगे जो इंडिया के अंदर हिमालयन स्टेट्स हैं उसमें उत्तराखंड टॉप पर है, कोस्टल स्टेट जो कि समुद्र के किनारे हैं वहाँ पर गुजरात टॉप पर है, यूनियन टेरिटरी या फिर कोई आप सिटी स्टेट है जो कि यहाँ पर आप उसमें कह सकते हो कि यूनियन टेरिटरी में दिल्ली टॉप पर है और लैंडलॉक स्टेट के अंदर हरियाणा टॉप पर है। तो ये 2021 का डेटा है और इसका जो ये डेटा एक्सपोर्ट प्रिपेयर्ड इंडेक्स वाला ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि यहाँ पर ये एक्सपोर्ट के परफॉर्मेंस को काफ़ी अच्छे से यहाँ पर दर्शाता है, काफ़ी अच्छे से बताता है। प्लस उसके बाद यहाँ पर बताता है कि भाई क्या क्या दिक्कतें हैं, क्या क्या दिक्कत होने के बाद ये एक्सपोर्ट को सही से करवाने में मदद करता है। प्लस उसके बाद जो स्टेट गवर्नमेंट है उसको गाइड करने में भी मदद करता है ये। इंडियन एक्सपोर्ट के बारे में बात करें तो इंडिया का जो एक्सपोर्ट है आज के टाइम पर देखो वो ऑब्वियस ही बात है, यहाँ पर इंडिया के अंदर एक्सपोर्ट ज़्यादा होगा तो इकॉनमी बढ़ेगी। तो एक्सपोर्ट के बेसिस पर हमारी जीडीपी भी डिपेंड करती है। जीडीपी मतलब ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, इसके अंदर consumption plus investment plus government expenditure, इन सबको टोटल कर देते हैं और एक्सपोर्ट और माइनस इंपोर्ट करके यहाँ पर टोटल कर देते हैं, तो ये सब मिलाकर जीडीपी बनती है, जैसा आप लोग देख पा रहे होंगे। तो ये जीडीपी के अंदर काफ़ी बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन होता है एक्सपोर्ट का, ये बताया गया। प्लस यहाँ पर कोविड नाइन्टीन से रिकवर करते करते भी यहाँ पर सबसे बड़ा रोल एक्सपोर्ट का ही हुआ है। प्लस अभी हम लोग उतना रिकवर नहीं कर पाए, लेकिन आने वाले टाइम पर रिकवर कर पाएंगे, जिसमें एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा मदद करेगा। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने इंडिया यूएई अग्रीमेंट के बारे में जाना था। तो अभी इंडिया यूएई के बीच में जो सेका सेपा एग्रीमेंट होता है, कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट, इस पूरे एग्रीमेंट को फाइनलाइज कर दिया गया है। तो इंडिया यूएई का जो ये सेपा एग्रीमेंट है इसको 18 फरवरी 2022 में यहाँ पर साइन किया गया था। अब फिलहाल इसको पूरी तरह से फाइनलाइज कर दिया गया है, जिसको लेकर काफ़ी सारी जगह पर न्यूज़ को कवर किया गया। तो यहाँ पर आपको इंडिया देखने को मिलेगा, इधर आपको यूएई देखने को मिल जाएगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बात करते हैं, देखो जो ये अग्रीमेंट हुआ है कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट, ये एक प्रकार का फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में क्या होता है, दोनों कंट्रीज के बीच में व्यापार हो रहा है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट हो रहा है, उस एक्सपोर्ट इंपोर्ट के ऊपर जो काफ़ी सारे एक्स्ट्रा ड्यूटीज चार्जेस लगाई जाती हैं उनके ऊपर छूट दी जाती है। बस इतना सा यहाँ पर आपको डिफरेंस देखने को मिलता है। बाकी प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट भी एक प्रकार का एग्रीमेंट होता है। प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट के अंदर कुछ सामान होता है जिसके ऊपर छूट दी जाती है, और ये पीटी एग्रीमेंट हमने अफगानिस्तान के साथ कर रखा है।
उस प्रकार से कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक कॉपरेशन अग्रीमेंट भी होता है, जहां पर अगेन यहां पर एक्सपोर्ट इंपोर्ट पर छूट दी जाती है, टैरिफ कोटास के ऊपर छूट दी जाती है। ये सेका एग्रीमेंट हमने मलेशिया के साथ कर रखा है। उसके बाद बायलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी आती है, दो कंट्रीज के बीच में इन्वेस्टमेंट को लेकर चर्चा करती है। उसके बाद यहाँ पर ट्रेड और इन्वेस्टमेंट फ्रेमवर्क अग्रीमेंट आता है, जो कि व्यापार को बढ़ावा देने के लिए यहाँ पर दो कंट्रीज के बीच में अग्रीमेंट को किया जाता है। फिर ये सेपा वाला अग्रीमेंट आता है, सेपा वाला जो कि हमने अभी यूएई के साथ साइन कर रखा है। ये भी एक फ्री ट्रेड पैक्ट है, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, जिसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, बहुत सारा सामान का व्यापार करेंगे, इंपोर्ट एक्सपोर्ट करेंगे। और वो जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट होगा वो अगर हम लोग देखें तो उसके अंदर जो मतलब टैरिफ कोटा चार्जेस जो पहले लग रहे थे वो अब नहीं लगेंगे, जिसके बेसिस पर व्यापार बढ़ता हुआ नजर आएगा। प्लस भारत ने इसी प्रकार का जो सेपा एग्रीमेंट है अभी यूएई के साथ साइन साइन किया। यूएई के अलावा साउथ कोरिया और जापान के साथ भी हम लोगों ने साइन कर रखा है, ये आपको ध्यान रखना है। इसका फायदा क्या होगा, गुड्स और सर्विसेज दोनों के अंदर काफ़ी छूट मिलेंगी, तो ये बढ़ोतरी इसके अंदर देखने को मिलेगी, ऑब्वियस ही बात है। उसके बाद अगले आर्टिकल में इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज को लेकर चर्चा की गई थी। तो इंडिया ने यहाँ पर इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी को इंसेंटिवाइज करना चालू कर दिया है ताकि यहाँ पर बच्चों का जो जन्म है बिल्कुल सेफ तरीके से हो सके। लेकिन क्वेश्चन यह है कि तभी भी देखो, इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी का मतलब यह है कि हॉस्पिटल में बच्चे का जन्म होना, तो एक समय पर ये बहुत कम हुआ करती थी, लेकिन भारत ने काफ़ी सारी स्कीम्स योजना चलाई जिसकी वजह से इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी यहाँ पर काफ़ी हद तक बढ़ी है। हॉस्पिटल्स के अंदर यहाँ पर बच्चों का जन्म हो रहा है, लेकिन फिर भी सिचुएशन सही से संभल नहीं रही है, ऐसा बताया गया। अगर हम लोग नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फाइव देखें तो इसके अकॉर्डिंग आप देख पाओगे जो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी है वो वो बड़ी है, ठीक है, 2019-20 के अंदर 88.6 परसेंट से बढ़ती हुई नजर आई है। और यहाँ पे बहुत सारे राज्य हैं जहाँ पर इंक्रीमेंट देखने को मिला। मध्य प्रदेश के अंदर आपको 64.5 परसेंट से ग्रोथ देखने को मिली है, जहाँ पर जो डिलीवरीज हैं वो इंस्टीट्यूशन यानी कि हॉस्पिटल्स के अंदर हुई हैं, ये यहाँ पर बताया गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बताया गया, देखो इंस्टीट्यूशन के अंदर डिलीवरीज होने के बाद भी जो मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो है, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है, नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट आपको देखने को मिलेगा, ये प्रॉपर इंप्रूव नहीं नहीं हुआ है, ठीक है। तो इसके अंदर इंप्रूवमेंट नहीं देखने को मिला है, ऐसा यहाँ पे बताया गया। तो मतलब कि हम लोगों ने इंस्टीट्यूशन के अंदर तो बर्थ दिया है, बट फिर भी यहाँ पर चीज़ें इंप्रूव नहीं हो पा रही। मतलब मैटरनल मोर्टेलिटी रेट माँ की डेथ हो जाती है, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट यहाँ पे बच्चे की डेथ हो जाती है, नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट जो बच्चा पैदा हुआ उसकी डेथ हो जाती है। तो ये चीज़ें अभी भी काफ़ी पीछे हैं, तो इसके अंदर भी हम लोग को काफ़ी बड़ा अचीवमेंट करना होगा, ठीक है। उसके लिए सरकार ने अलग अलग यहाँ पर योजना को चला रखा है। उसमें एक है जननी सुरक्षा योजना, ठीक है। यहाँ पर सरकार क्या करती है, फंडिंग देती है, यहाँ पे बोलती है कि भाई जो भी महिला जो है वो ऑब्वियसली बात है अगर जाएगी हॉस्पिटल के अंदर डिलीवरी करवाती हैं तो उनको यहाँ पर एक फंड दिया जाएगा, कुछ यहाँ पर डायरेक्ट कैश ट्रांसफर मिलेगा उनके बैंक अकाउंट में। उसी प्रकार से एक और योजना है प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, इसको भी आप लोग एक बार देख सकते हो, ठीक है। ये भी यहाँ पर माँ को बेनिफिट देने का यहाँ पर ये प्रोग्राम चलाया जाता है और सभी डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये प्रोग्राम चलाया जा रहा है एक जनवरी 2017 से।
उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने medium range surface to air missiles के बारे में जाना था। डीआरडीओ ने अभी दो सक्सेसफुली यहाँ पर जो मिसाइल की टेस्टिंग है वो कर ली है और नाम क्या है इसका, medium range surface to air missile, मतलब ज़मीन से हवा में छोड़ने वाली मिसाइल है, ठीक है। और क्या हुआ है यहाँ पर देखो, ओडिशा के कोस्ट से इसको छोड़ा गया है। ये आपको मिसाइल सामने देखने को मिल जाएगी, ज़मीन से हवा में छोड़ने वाली, ठीक है। ये बेसिकली एक आर्मी वेरिएंट ऑफ MRSAM होने वाला है। इंडिया का यहाँ पर एक स्पेशल यहाँ पर ये वेपन होने वाला है, एक सरफेस टू एयर मिसाइल है जिसको भारत और साथ ही साथ इसराइल दोनों मिलकर यहाँ पर इसको बना रहे हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और इसके अपने आप में काफ़ी सारे फंक्शंस देखने को मिल जाएंगे। एक high response quick reaction missile है जो कि काफ़ी तेज़ी से जाएगा, इसकी स्पीड अपने आप में आवाज़ से काफ़ी ज़्यादा तेज़ होने वाली है, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। प्लस ये जो मिसाइल है ये आर्मी, नेवी, एयरफोर्स यहाँ पर अलग-अलग मतलब फोर्सेस के लिए, हमारी अलग-अलग मिलिट्री के लिए अलग-अलग आपको यहाँ पर वेरिएंट्स देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, ये आप लोग देख पाओगे। साथ साथ बताया गया ये जो मिसाइल है ये कहीं ना कहीं बाराक एयर मिसाइल के ऊपर, जो बाराक एयर और डिफेंस मिसाइल है ना, इसके बेसिस पर बनाया गया है। जो ये बाराक मिसाइल है इसको हम लोगों ने इसराइल से परचेज किया था, ये आपको ध्यान रखना है। ये यूपीएससी ने डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा था। उसके बाद एक आर्टिकल चर्चा में था जोजिला पास। जोजिला पास काफ़ी चर्चा में आया था, तो क्या है जोजिला पास मैं आपको बता देता हूँ। ये आपको देखने को मिलेगा जोजिला पास जम्मू एंड कश्मीर वाले रीजन के अंदर। जोजिला पास एक हाई माउंटेन पास है जो कि लद्दाख के कारगिल डिस्ट्रिक्ट के अंदर लोकेटेड है। ये पास दो जगह को कनेक्ट करता है, लेह और श्रीनगर को आपस में जोड़ता है, ये आप लोग को ध्यान रखना है। और इसी की वजह से यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट लिंक बन जाता है लद्दाख और कश्मीर यूनियन टेरिटरीज के बीच में। जो जोजिला है इसको हम लोग माउंटेन पास ऑफ ब्लिजर्ड्स के नाम से भी जानते हैं। जोजिला पास यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मतलब एक तरीके से इसमें कंसर्न इस बात का है कि जब ठंड पड़ती है, बर्फ़ पड़ती है तो वहाँ पर ये बंद हो जाता है। लेकिन अभी हम लोग जोजिला टनल के ऊपर काम कर रहे हैं, आपको पता होगा जोजिला टनल का प्रोजेक्ट लॉन्च कर रखा है। उसमें हम लोग यहाँ पर एक ऐसा टनल बना रहे हैं जहाँ पर कैसा भी वेदर हो, चाहे बर्फ़ पड़े, चाहे बारिश हो, चाहे तूफान आए, यहाँ पर आराम से उस टनल का यूज़ किया जा सकता है। Plus Jammu and Kashmir region में आपको ऐसे और भी बहुत सारे पासेस देखने को मिलेंगे, वो सारे पासेस के नाम यहाँ पर हैं और उन पासेस के आ, मतलब जो फीचर्स हैं वो सारे फीचर्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आप लोग इसको एक बार गो थ्रू कर सकते हो, ठीक है। ये पीडीएफ आपको प्रोवाइड मिल जाएगा तो आप एक, एक बार पढ़ सकते हो इसको, ठीक है। बाकी इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हो, क्वेश्चंस आप लोग के लिए लगाए गए हैं। अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था वर्ल्ड पॉपुलेशन रिपोर्ट 2022 के बारे में। तो जो यूएनएफपीए है, यूएनएफपीए क्या है, तो यह है यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड। तो इन्होंने यहाँ पर state of world population report को जारी किया है। इसका टाइटल है the case of action in the neglected crisis of unintended pregnancy. मतलब कि देखो अनइंटेंडेड प्रेगनेंसी इस वर्ड के ऊपर जोर दिया गया है। ये जो प्रेगनेंसी है इसका मतलब होता है यहाँ पे अनप्लान्ड, ठीक है, बिल्कुल इसकी प्लानिंग नहीं है, अनप्लान्ड तरीके से प्रेगनेंसी का हो जाना। तो बेसिकली उसके ऊपर मेजर फोकस दिया इस रिपोर्ट ने। इस रिपोर्ट को पब्लिश किया गया यूएनएफपीए के थ्रू। तो यूएनएफपीए क्या है, इस बॉडी को बनाया गया था एज अ ट्रस्ट फंड 1967 के अंदर में। ये काम करने लगी 1969 से। फिर 1987 के अंदर इसका जो नाम है ये बदल दिया गया था। पहले यहाँ पर ये यू एन एफ मतलब पहले जो है United Nation Fund for Population के नाम से जानी जाकर जा, जाया करती थी। उसके बाद नाम बदलकर इसका अब यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड कर दिया गया है। इसका मेजर ऑब्जेक्टिव है कि भाई हमारे जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हैं, लोगों की हेल्थ के ऊपर काम करना, जेंडर इक्वालिटी के ऊपर काम करने का ये काम करती है। फंडिंग के बारे में बात करें तो इसको जो फंडिंग है कोई यूएन का बजट से डायरेक्टली फंडिंग नहीं आती है, इसको सरकारें फंड कर देती हैं, जो प्राइवेट सेक्टर है वो यहाँ पर फंड कर देते हैं। और यही बॉडी यहाँ पर state of the world report को पब्लिश करती है, तो आप लोग को ध्यान रखना है इसके बारे में। अब इस रिपोर्ट ने पांच चीज़ें बताई हैं। सबसे पहली चीज़ भाई यहाँ पर क्या हो रहा है, 2015 से 19 के बीच में हमने देखा है कि जो अनप्लान्ड प्रेगनेंसीज है वो इंक्रीज हुई हैं। लोगों ने यहाँ पर प्रोटेक्शन का यूज़ नहीं किया है, जो मॉडर्न कंसेप्शन मेथड्स आपको देखने को मिलते हैं, कॉन्ट्रासेप्शन मेथड देखने को मिलते हैं, इनकी काफ़ी बड़ी कमी है, जिसकी वजह से लगातार अनप्लान्ड प्रेगनेंसी बढ़ी है। रेप की वजह से भी यहाँ पर प्रेगनेंसीज बढ़ती हुई नजर आई हैं, प्लस एबॉर्शन भी बढ़े हैं, ऐसा यहाँ पर बताया गया। प्लस यूक्रेन का जो वॉर हुआ, इस क्राइसिस के अंदर यहाँ पर बहुत सारे विमेन गर्ल्स के ऊपर अत्याचार हुआ है, सेक्सुअल वायलेंस हुआ है, जिसकी वजह से भी प्रेगनेंसीज इंक्रीज हुई हैं, ऐसा यहाँ पे बताया जा रहा है। ठीक है, जो ये प्रॉब्लम्स है ना अनइंटेंडेड प्रेगनेंसीज को लेकर ये बहुत ज़्यादा है, मतलब अनप्लान्ड प्रेगनेंसी को लेकर प्रॉब्लम सबसे बड़ी आती है हेल्थ रिस्क को लेकर, जो यहाँ पर एक तरीके से मदर है, बेबी है, दोनों की हेल्थ को काफ़ी बड़ा रिस्क होता है। प्लस यहाँ पर बच्चे के फ्यूचर के ऊपर एक गलत प्रभाव पड़ता है। क्लियर हुआ। फिर उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था ब्रिक्स मीडिया फोरम के बारे में। तो ब्रिक्स क्या है, तो पांच कंट्रीज का ये ग्रुप है, Brazil, Russia, India, China, South Africa. ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान रखना। अब क्या हुआ, जो ये ब्रिक्स कंट्रीज हैं इनके बीच में यहाँ पर एक ट्रेनिंग प्रोग्राम, जो जर्नलिस्ट होते हैं इन कंट्रीज़ के, उनके जर्नलिस्ट के बीच एक ट्रेनिंग प्रोग्राम हुआ है, ऐसा यहाँ पे बताया गया। ब्रिक्स कंट्रीज़ के जब लोकेशन देखोगे तो यहाँ पर आपको ब्राज़ील देखने को मिलेगा, इधर इंडिया है, ऊपर चाइना है, ऊपर रशिया है, फिर यहाँ पर आपको साउथ अफ्रीका देखने को मिल जाएगा। जो ये ब्रिक्स है, इस फोरम को बनाया गया था 2015 के अंदर। यहाँ पे इन पांचों कंट्रीज़ के जो मीडिया है वो यहाँ पर मिलकर डिस्कशन करते हैं। जैसे इंडिया का द हिंदू हो गया, ब्राज़ील का सीएमए ग्रुप हो गया, रशिया का स्पुतनिक है, चाइना का जिंजुआ न्यूज़ है, और उसके बाद साउथ अफ्रीका का इंडिपेंडेंट मीडिया है। तो यहाँ पर ये सारे मीडियाज आपस में बैठते हैं, डिस्कशन करते हैं। ठीक है, तो इसी को यहाँ पर ब्रिक्स मीडिया फोरम बोला गया है। अब ब्रिक्स के बारे में बात करें तो ब्रिक्स ये जो बॉडी है ये कैसे बनी, देखो ये जो एक्रोनिम है, मतलब बी का ब्राज़ील, सॉरी जो ब्राज़ील का बी है, रशिया का आर है, ये जो एक्रोनिम है ब्रिक्स, ये जो एक्रोनिम है ये स्टार्टिंग में लाया गया था 2001 में एक इकोनॉमिस्ट ने जिम ओनिल, इनके थ्रू। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद बताया गया जो ये ब्रिक्स बॉडी है ये यहाँ पर इसकी पहली मीटिंग होती है, पहली फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग होती है 2006 में। फिर पहला ब्रिक्स का समिट होता है 2009 में, कहाँ पर, रशिया के अंदर में। ठीक है, साउथ अफ्रीका आखिरी कंट्री होता है जो कि इसको ज्वाइन करता है, क्योंकि पहले ये ब्रिक्स नहीं होता था, पहले ये सिर्फ और सिर्फ ब्रिक हुआ करता था। 2010 में इसको साउथ अफ्रीका ने ज्वाइन किया, देन उसके बाद यहाँ पर ये ब्रिक्स बना है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। प्लस इन ब्रिक्स के इनिशिएटिव के अंदर बात करें तो यहाँ पर जो छठा ब्रिक्स का समिट हुआ था वो ब्राज़ील में फोर्टेलेजा वाले एरिया में हुआ था 2014 के अंदर में, ठीक है। तो उस समय जो लीडर्स हैं उन्होंने यहाँ पर एक एग्रीमेंट साइन किया और उस एग्रीमेंट को साइन करते करते न्यू डेवलपमेंट बैंक को बना दिया था। अगर हम लोग बात करें तो एक चीज़ आपको ये देखने को मिलेगी, जो फोर्टिलेजा है इसको लेकर क्वेश्चन भी पूछा गया था। फोर्टिलेजा डिक्लेरेशन रिसेंटली चर्चा में देखने को मिला, ये किस चीज़ से संबंधित है, तो ये ब्रिक्स से संबंधित है, बी इसका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। तो फोर्टिलेजा आपको ब्राजील में ये वाले एरिया में देखने को मिल जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगले आर्टिकल में डेजर्ट फॉक्स के बारे में चर्चा की गई थी। कुछ डेजर्ट फॉक्स है जो कि राजस्थान के जैसलमेर डिस्ट्रिक्ट के अंदर देखने को मिले हैं और हुआ क्या, इन फॉक्सेस के अंदर मेंज नाम की बीमारी देखने को मिली है, ऐसा बताया गया। जो मेंज नाम की बीमारी अपने आप में काफ़ी खतरनाक है। पहले तो यहाँ ये रखना, जो डेजर्ट फॉक्स है इसका कॉमन नेम क्या है, इसका नाम है वाइट फुटेड फॉक्स या फिर इसका साइंटिफिक नेम है वोल्पेस वोल्पेस पुसिला। जो ये डेजर्ट फॉक्स है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा रेड फॉक्स की तीसरी प्रजाति है, तो रेड फॉक्स की तीन प्रजातियाँ मिलती हैं, एक तो डेजर्ट फॉक्स हो गया, बाकी दूसरी है टिबेटन रेड फॉक्स और यहाँ पर तीसरी है कश्मीर रेड फॉक्स, ठीक है। ये जो डेजर्ट फॉक्स है इसका वाइट टेल देखने को मिलता है, मतलब कि टेल तो ऐसा है वाइट टेल टिप, ये जो टिप है ऊपर की है वाइट कलर की है, प्लस इसका मुंह स्नाउट की तरह थोड़ा सा बाहर निकला हुआ है, जैसे मगरमच्छ का बाहर निकला होता है ना, वैसे स्नाउट की तरह यहाँ पर इसका मुंह बाहर निकला हुआ है। प्लस कहाँ पे पाया जाता है, तो वेस्टर्न इंडिया में यहाँ पर ये आपको देख पाओगे पाया जाता है। और खाने पीने में क्या खाता है, तो ओमनीवोरस जानवर है ये, लोमड़ी जो है ओमनीवोरस है, मतलब कि ये एक तरीके से आप कह सकते हो कि प्लांट्स वगैरह भी खाती है, साथ ही साथ यहाँ पर जो इंसेक्ट्स हो गए, छोटी मोटी बर्ड्स हो गई, छिपकलियाँ हो गई, उन सबको भी ये खा लेती है। आईयूसीएन स्टेटस के अंदर बात करें तो आईयूसीएन के अंदर इसका जो स्टेटस है वो लीस्ट कंसर्न की कैटेगरी के अंदर है, मतलब इसकी जनसंख्या खूब है, मतलब यह है कि अच्छी खासी इसकी पॉपुलेशन देखने को मिल जाएगी, ज़्यादा कुछ खतरा है नहीं, ठीक है। बाकी मैंने आपको बताया कि ये जो फॉक्स है ये कौन सी बीमारी से सफ़र कर रहे हैं, ये मेंज से सफ़र कर रहे हैं। मेंज क्या है, तो मेंज यहाँ पर स्किन डिजीज़ है, मतलब खाल से संबंधित यहाँ पर डिजीज़ है। आप देख पाओगे कुत्ते के अंदर इस प्रकार से ये मेंज हो जाती है, ठीक है। यहाँ आप देख पाओगे ये मेंज किस कैसी बीमारी आप लोग समझ रहे होंगे, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, मेंज के अंदर आ, ये इन इंसानों में भी हो जाती है। इंसानों के अंदर जो होती है उसको हम लोग ह्यूमन स्कैबीज बोलते हैं। ह्यूमन स्कैबीज की वजह से होती है। यहाँ पर एक आ, एक तरीके से एक कीटाणु होता है जिसका नाम है सार्कोप्टिस स्कैबी। वो कौन सा कीटाणु होता है आप लोग यहाँ पर देख पाओगे, यह है। इसकी वजह से यहाँ पर क्या होता है, इसकी वजह से यहाँ पर ह्यूमन के अंदर भी इस प्रकार से आप देख पाओगे स्किन के ऊपर ये पैचेस पड़ने लगते हैं और जानवरों के अंदर भी ये जो स्किन है वो बिल्कुल बेकार हो जाती है, बाल वगैरह झड़ जाते हैं पूरी तरह से। तो ये मेंज वाली कंडीशन कहलाती है, ठीक है। और सबसे खास बात यह है कि इसको ठीक किया जा सकता है, तो ये इसकी एक इंपॉर्टेंट बात है। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था तेजस स्किलिंग प्रोजेक्ट के बारे में। तो तेजस क्या है, तो तेजस की फुल फॉर्म है training for Emirates jobs and skills. ये एक इसके इंडिया इंटरनेशनल प्रोजेक्ट है जो कि क्या करेगा, जो भारत के बहुत सारे लोग बाहर हैं उनको ट्रेन करेगा, उनको स्किल्स देगा। और इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया था दुबई एक्सपो 2020 के दौरान।
साथ साथ बताया गया इस पूरे के पूरे स्कीम का मेजर ऑब्जेक्टिव है कि हम लोग जो बाहर के लोग हैं, ठीक है, इंडि, मतलब इंडियंस हैं जो बाहर काम कर रहे हैं, उनको स्किल्स दे सकें, उनको सर्टिफिकेशन दे सकें, ताकि उनके पास स्किल्स होगी तो वो काफ़ी सारी चीज़ें अच्छी कर पाएंगे। तो हमारा मेजर फोकस है कि हम लोग दस हज़ार स्ट्रॉन्ग इंडियन वर्कफोर्स क्रिएट करें यूएई के अंदर, उनको स्किल्स देकर, क्योंकि इंडिया के अंदर देखो ज़रूरत इस स्किल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, इंडिया के अंदर इस स्कीम की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर यूथ बहुत ज़्यादा है और यूथ के अंदर काफ़ी एनर्जी है, हम लोग यहाँ पर उसको सही जगह पर इस्तेमाल कर सकते हैं। प्लस अनएम्प्लॉयमेंट यानी कि बेरोज़गारी काफ़ी तेज़ी से आपको बढ़ती हुई नज़र आ रही है, तो उस समय भी हमें लोग को मदद आएगी कि हम लोग क्या कर सकें, लोगों को स्किल्स प्रोवाइड करवा सकें। लोगों के पास स्किल्स होंगी तो फिर वो यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट वाले अनएम्प्लॉयमेंट यानी बेरोज़गारी वाली कंडीशन को भी तोड़ते हुए नजर आएंगे। प्लस उसके बाद आ, क्या होगा, इकॉनमी के अंदर एक सबसे बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन देखने को मिलेगा। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम रिपोर्ट को रिलीज़ किया गया है, इसके अकॉर्डिंग बताया गया कि भाई यहाँ पर अगर हम लोग लोगों के अंदर स्किल्स को बढ़ा दें तो स्किल्स को बढ़ाने से क्या होगा, दुनिया भर की इकॉनमी बढ़ती हुई नजर आएगी। 2030 तक हम लोग 6.5 ट्रिलियन तक की इकॉनमी को जनरेट कर पाएंगे। इंडिया के अंदर भी 2030 तक जो इकॉनमी है वो 570 बिलियन डॉलर से बढ़ती हुई नजर आएगी अगर हम लोगों ने लोगों की स्किल्स के ऊपर काम करना चालू कर दिया तो। क्लियर हुआ। उसके बाद अगले आर्टिकल में चर्चा की गई थी ऑल टेरेन व्हीकल्स के बारे में। तो इंडियन आर्मी ने एक रिक्वेस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन जारी किया ऑल टेरेन व्हीकल्स के लिए। इन्होंने बोला कि हम लोग ये जो ऑल टेरेन व्हीकल्स है, ये व्हीकल जो है जिसके अंदर दो कैबिन है, ये कैसे भी ज़मीन पर चल सकता है। तो बेसिकली इसको अभी फैलाया जाएगा, तैनात किया जाएगा लद्दाख और कच्छ वाले रीजन के अंदर। ठीक है, ये आप लोग देख पाओगे, ये हैं हमारे ऑल टेरेन व्हीकल्स जिसके अंदर दो कैबिन होते हैं। एक बार ये भी इमेज देख सकते हो। खास बात क्या है इन कैबिन इन व्हीकल्स की, खास बात यह है कि कैसी भी ज़मीन पर ये चल सकते हैं, मतलब कि चाहे वो रेतीली ज़मीन हो, जो धंसने वाली ज़मीन हो, वहाँ पर ये व्हीकल आराम से चल सकता है। प्लस कोई स्नो यानी बर्फीली जगह है, वहाँ पर इंसान धंस रहा है, वहाँ पर कोई गाड़ी नहीं चल पा रही है, तो ये चल सकता है। तो हमारी आर्मी को काफ़ी बड़ी हेल्प मिलने वाली है, ये यहाँ पर बताया गया। ठीक है, तो इसका यूज़ हम लोग कहाँ पे करने वाले हैं, लद्दाख और खासकर गुजरात वाले एरिया में। उसके बाद कुछ शॉर्ट न्यूज़ भी हम डिस्कस करते हैं। शॉर्ट न्यूज़ के अंदर सबसे पहले आर्टिकल हमने डिस्कस किया था एल्पोसिया एरिएटा के बारे में। एल्पोसिया एरिएटा यहाँ पर काफ़ी चर्चा में एक बीमारी आई थी जो उसकी यहाँ पर मतलब चर्चा में क्यों थी, क्योंकि ऑस्कर के अंदर यहाँ पर आपको पता होगा विल स्मिथ ने थप्पड़ मार दिया था, किसके, क्रिस रॉक के मार दिया था, क्योंकि क्रिस रॉक ने उसकी, उनकी बीवी को लेकर काफ़ी स्टेटमेंट दे दिए थे। उनकी बीवी को यहाँ पर एल्पोसिया एरिएटिया है, ठीक है, एल्पोसिया एरिएटिया से सफ़र कर रही थी उनकी बीवी। तो एल्पोसिया एरिएटिया क्या है, तो एल्पोसिया एरिएटिया एक ऐसी कंडीशन है जहाँ पर बाल झड़ने लगते हैं। पहले तो पैचेस में ऐसे झड़ने लगते हैं, फिर उसके बाद एक टाइम बाद ये बाल जो है काफ़ी तेज़ी से झड़ने लगते हैं और उसके बाद पूरी तरीके से ये बाल उड़ जाते हैं। एल्पोसिया एरिएटिया की भी अलग अलग प्रकार होते हैं। पहला प्रकार होता है यहाँ पर एल्पोसिया एरिएटा, जहाँ पर ऐसे बीच में पैचेस क्रिएट हो जाते हैं। दूसरा प्रकार होता है एल्पोसिया टोटलिस, मतलब पूरी तरह से सर पे से बाल हट जाते हैं। तीसरा यहाँ पर होता है एल्पोसिया यूनिवर्सलिस, मतलब सर के साथ साथ आईब्रोज वगैरह भी आप देख पाओगे, फेस के ऊपर कहीं से कहीं तक कोई बाल नहीं होता। फिर उसके बाद होता है एंड्रोजेनेटिक एल्पोसिया, यहाँ पर आप देख पाओगे ये मेन और विमेन दोनों में देखने को मिलता है। तो कुछ हिस्सा सर का गायब होता है, जैसा आप लोग देख पाओगे यहाँ पर कुछ हिस्सा गायब है, है ना, और ऐसे यहाँ पर आप देख पाओगे विमेन के अंदर भी ऐसा देखने को मिलता है।
क्लियर हुआ। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कशन किया था अमरनाथ केव के बारे में। तो अमरनाथ केव काफ़ी चर्चा में है। जो अमरनाथ केव है यहाँ पर एक हिंदू श्राइन देखने को मिलेगा जो कि जम्मू एंड कश्मीर में आपको देखने को मिल जाता है। हर साल यहाँ पर क्या होता है कि देखो हज़ारों जो यहाँ पर भक्त हैं वो पहुँचते हैं अमरनाथ केव पर दर्शन करने के लिए। प्लस यहाँ पे बताया गया जो अमरनाथ केव है वहाँ पर आपको एक शिवलिंग देखने को मिल जाती है। मतलब एक यहाँ पर आप देख पाओगे इस प्रकार से जो शिवलिंग है ये अमरनाथ गुफा की है, ठीक है। अमरनाथ कहाँ पे लोकेटेड है तो आप लोग देख पाओगे जम्मू एंड कश्मीर में इस वाले पर्टिकुलर रीजन पर अमरनाथ केव लोकेटेड है। क्लियर हुआ। बाकी आप लोग इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हो। इन क्वेश्चंस के आंसर्स आप लोग को यहाँ पर आगे प्रोवाइड करवा दिए गए हैं। तो अभी हमने काफ़ी सारे शॉर्ट न्यूज़ को भी कवर कर लिया है। आई होप आप लोग को सारी बातें अच्छे से क्लियर हो रही हैं। देन अब हम लोग क्या करेंगे, अपने इस लेक्चर को समाप्त करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमने पूरे सप्ताह के करंट अफेयर का डिस्कशन कर लिया है। कुछ सैटरडे के आर्टिकल्स रह गए हैं वो हमने अगले दिन के लिए स्किप कर रखे हैं मंडे के लिए, क्योंकि हम लोग रोज़ाना कुछ ना कुछ रिविजन करते रहते हैं, ठीक है, ताकि हम लोग हैबिट जो है वो बना जो रखी है हम लोगों ने वो बनी रहे। क्लियर हुआ। तो गाइज़ यहाँ पर इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।